इस पुस्तक में व्यक्त किये गए विचार लेखक के निजी विचार है और इसकी जिम्यदारी भी उनी की है ना के इसके वाचक की इस आलेख में दिये हुए संदर्ब ततकालीन है बहारार सुनते समय कृपया उन्हें समकाली मापदंड न लगाए लेखक के विचारों को सीधे लोगों तक पहुँचाना यही इस पठन श्रिंखला का एक मात्र उद्देश है नमस्कार दे म्यूजिक बुक क्लब तहट मैं डॉक्टर मानसी अरकडी उस्ताद विलायत हुसेन खां द्वारा लिखी संगितअग्यों के संस्मरण ये किताब प्रस्तुत कर रहे हूं कलाकारों के चंद लतीफे एक जमाने में जैपूर में जहां अच्छे अच्छे गुनी जमा थे रजब अलिखा बीनकार के मकान पर सब लोग मिला करते थे एक रोज का जिक्र है कि वहां दस बारा मशुहूर कलाकारों का मजमा था शाम के वक्त ये लोग सेहन में एक बड़े पलंग पर जिसे माचा कहते है बैठे हुए थे मौजूद लोगों में मुबारक अलिखा, बहराम खा, खुदाबक्ष, इमरत सैन, खैरात अलिखा जैसे कलाकार थे और आपस में हसी दिलगी की बाते हो रही थी बहराम खा ने ख्याल गाने वालों की बहुत बहुत हसी उड़ाई वे कहने लगे कि ख्याल का गाना जनाना गाना है और धुरुपदों का गाना मरदाना और बहादुरी का गाना है इस लफ्स पर मुबारक अली खांसे जपनों हो सका और फौरन बहराम खांसे कहा बड़े मिया हमारा गाना ऐसा नहीं है जैसा आप समझते हैं हाँ जरा समलिये ये कहकर जो एक जबरदस्त तान गमक के साथ ली तो पलंगे चारों पाएं तूड़ गए और जितनी आदमी पलंग पर बैठे हुए थे गिर कर जिलंगे में इस तरह फस गए जैसे कबूतर जाल में फस जाते है बड़ी मुश्किल से ये लोग समल समल कर जिलंगे से निकले हर शक्स हस्ता हस्ता लोटपोट हुआ जाता था और सब के पेट में बल पड़े जा रहे थे बहुत दिनों तक लोगों को ये वाक्या याद रहा ये जैपूर के महाराजा सवाईर राम सिंग के खास दरबार का जिक्र है वहाँ बहुत से गाने बजाने वाले नौकर थे महाराजा सहाब को गाने बजाने के अलावा इन लोगों की बातों में भी लुद्फाता था इसलिए खास अवसरों पर हर शक्स को बात करने की इजाज़त थी एक रूस का जिक्र है कि बहराम खाने सोचा कि आज गवयों को चिड़ा कर कुछ लुद्फ उठाना चाहिए ये ख्याल आते ही खास साब खड़े हो गए और महाराजा साब से अर्स की हुदूर आली मेरी एक गुजारिश है महाराजा साब ने फरमाया जरूर कहो खास साब ने कहा खुदा के दर्बार में जब इल्म बाटा जा रहा था तो वहां सिर्फ मैं हाजित था मुझे इल्म इनायत हुआ बाके गवईये मौजूद न थे उनको इल्म न मिल सका अब बेखबरी से चिल्लाना इन लोगों को आ गया है ये सुनकर अमीर बक्ष नोहार से न रहा गया वे भी फोरन ही खड़े हुए और महाराजा साब से अर्स की महाराज मेरी भी एक बिंती है महाराजा ने कहां जरूर कहिए आपका क्या मतलब है खासाब ने कहां जैसे बहराम खासाब ने अभी बताया कि इल्म के बटवारे के बक हम लोग गैर हाजिर थे ये बात सही है मगर खुदा के उस दर्बार में जहां असर बाटा जा रहा था वहां हम लोग हाजिर थे और हम सब वहां से अपना अपना हिस्सा ले आए अफसोस की बात ये है कि बहराम खासाब वहां गैर हाजिर थे इसलिए ये इस चीज से महरूम रहे बात सुनकर महाराजा साब ने हस कर कहा हाँ ये बात बिल्कुल ठीक कहते हो दर्बार में जो और लोग मौजूद थे वे भी इस लतीफे पर बहुत हसे गवईयों को अक्सर मीठा खाने का शौक रहा है कोई-कोई गवईया तो मीठे का इतना शौकीन रहा है कि अगर मीठाई न मिले तो वो बूका रहता मुबारक अली खान को जो अलवर के महराजा शिवदान सींग के दर्बार में थे मिठाई खाये बगएर चैन ही न आता था उनका वेतन भी अच्छा था 700 रुपया महावार उन्हें मिलता था इनके मकान पर शागिर्दों और दोस्तों का एक मजमा रहता और कोई कोई शागिर्द और दोस्तों इन ही के दस्तरखान पर खाना खाते थे इसलिए तनख्वा काफी न होती थी और अकसर कर्जदार हो जाते थे कर्ज जादातर हलवाई का होता जहां से ये रोजाना मिठाई उधार मंगवाया करते थे जब तक उनके पास पैसा रहता मिठाई नगत आती वरना उधार पर महिने दो-चार सु रुपए हलवाई के कर्ज हो जाते एक बार कर्ज बढ़ते बढ़ते कही हजार तक पहुँच गया तो हलवाई को फिक्र हुई उसने कही बार खासाब के यहां आदमी भीजा मगर खासाब के पास क्या था जो देते वे टालोंटोल करते रहे हलवाई ने तंग आकर महराजा सहाब के खिद्वन्त में अर्जी पेश कर दी और उसमें लिखा कि मुबारक अली खासाब पर मेरा कई हजार रुपया आता है महराजा सहाब को ये बात मालूम हुई तो बड़ा ताजुप हुआ और कहां खासाब किस कदर मिठाई खाते थे इसके बात महराजा सहाब ने हलवाई को तो सब रुपया खजाने से दिलवा दिया मगर इसके साथ ही ये हुकुम भे दिया कि आज से खासाब को कोई मिठाई ये शक्कन न दे न नगत न उधार सरकारी होकुम था, सब ने इस पर अमल किया और खासाप को मिठाई मिलनी बंद हो गई इस पर खासाप बड़े परिशान हुए बगर कुछ सोच कर अपने नोकर को बुलाया और कुछ रुपया देकर उससे कहा कि अतार की दुकान से बारा बोतले अनार के शर्बत की खरीद लाया नोकर फोरण गया और खरीद लाया खासाप ने जर्दा पकवाया और उसमें शक्कर की जगह अनार का शर्बत डलवाया जगा खासाप ने खुद भी खाया और अपने दोस्तों शागिर्दों को भी खिलाया अब रोजाना बारां बोतले अनार के शर्बत के आने लगी जब पैसे निबढ गए तो खासाप ने अतार को बुलवाया और कहा कि तनख्वा मिलने पर सब पैसे दे दिये जाएंगे और वो रोज बारां बोतले बेज दिया करे जब ये खबर महाराजा साहब तक पहुंचे तो वो बहुत हसे फिर खासाप को बुलवाया और उनकी तनख्वा दो हजार कर दी और मिठाई कर्ज मंगवाने से मना कर दिया रामपूर के नवाब जनाब हामिद अली खां उस्तार वजीर खां के शागिर्थ थे और संगीत के बड़े भारी जानकार थे उनको तानसेन जी के घराने के बहुत से दुरुपद याद थे बहुत से तालोम पर काबू था और अस्ताईयां तथा ख्याल भी सैंकडो ही मालूम थे इनके दर्बार में अच्छे अच्छे गवई ये थे यही वज़ा थी कि उन्होंने बाहर के लोगों का गाना सुनना बन कर दिया एक बार का जिक्र है कि आगरे वाले गुलाम अबास खां अपने किसी काम से मुरादाबाद गए वही उन्हें खयाल हुआ कि रामपूर पासी है नवाब साहब को जरा सलाम भी करते जाए इसलिए अपना काम पूरा करके रामपूर पहुँचे वहाँ वे मूल जी नामक एक दरबारी के यहां ठैर गए और उसको अपना इरादा बताया मूल जी ने दूसरे ही दिन नवाब साहब से अर्ज कर दिया कि गुलाम अबास खां आये है और सरकार को सलाम करने के लिए दरबार में हाजिर होना चाहते है नवाब साहब ने हुक्म दिया कि उन्हें अगले दिन सुबह अपने साथ ही लेते आओ दूसरे दिन सवेरे खां साब महल में हाजिर होये नवाब साहब ने सलाम के लिए अंदर आने की इजाज़त दे दी खां साहब ने पहुंचकर शाहना सलाम किया और आग्या पाकर बैठ गए नवाब साहब ने पहले तो कुशल मंगल पूछी और शिष्टाचार के बाते करते रहे उस समय नवाब साहब के उस्ताद बजीर खाबी वहां मौजूद थे यकायक नवाब साहब ने फरमाया मिया गुलाम अब्बास मैंने तो गाना सुनना छोड़ दिया है हाँ साहब ने फॉरन अर्ज किया ये तो सरकार ने बहुत ये अच्छा किया क्योंकि हिंदुस्तान भर के गवईयों को आप सुन ही चुके है दूसरी यहां खुद सरकार को संगीत विद्या का ऐसा ज्यान मिल चुका है जिसका जवाब नहीं फिर ऐसे वैसे को सुनकर परेशान होने से क्या फाइदा जो हुजूर ने किया है वही मुनासिब था फिर बाचीत के सिरसिले को बनाय रखने के लिए खासाब ने अर्ज किया हुजूर आली बंदे ने भी गाना छोड़ दिया है क्यूंकि अब बुढ़ापे का वक्त है बहा कुछ गा बजा चुका हो अब तो काबे के हज की आर्जु है खुदा पूरी करे नवाप साब चुपचाब ये बाचीत सुनते रहे फिर कुछ देर बाद बोले मिया गुलाम अब्बास मैंने हिंदुस्तान भर के गाने बजाने वाले सुने मगर सिर्फ दो आदमी मुझे लैदार नजर आए वे दो आदमी कौन से है खासाब ने पूछा नवाप साब ने फरमाया एक तो लखनाओ वाले बिंदा दिन और दूसरे उस्ताद वजीर खासाब ये सुनकर खासाब ने फौरण ही आज़ किया सरकार अली एक हस्ती को भूल गए नवाप साब को ये सुनकर बड़ी हैरत हुई और बूले बिल्कुल गलत है कोई तीसरा है तो उसका नाम लो खासाब ने फौरण कहा सरकार अली वे खुद आप है खुदा ने आपको लै और सुवर का हिस्सा पूरा इनायत किया है नवाप साब ये सुनकर खुश हो गये और कहने लगे भाई ये तो तुम्हारी मुहबबत है जो ऐसा कहते हो कुछ देर बाद नवाप साब ने पूछा ओलाम अब्बास ये तो बताओ कि जैपूर वाले मुशर्फ खां कैसे बीन बजाते है खासाब ने अर्ज किया साब मुशर्फ खां के क्या कहने हिंदुस्तान के अच्छी बीन बजाने वालों में से है नवाप साब ने फिर फरमाया उस्ताद वजिर खां साब कैसे बीन बजाते है खासाब ने वजिर खां साब की तरफ इशारा करके कहा ये तो किसी में नहीं नवाप साब इस बात पर चौंक पड़े और जरह सी नाराजी के साथ बोले ये तुमने हमारे उस्ताद के बारे में क्या कहा खासाब ने अर्ज किया सरकार बीन तीन तरह की होती है ये किस तरह नवाप साब ने पूछा असली, नकली और फसली खासाब ने अर्ज किया नवाब साब ने फिर पूचा जरा और समझा कर कहो खासाब ने अर्ज किया असली वो बीन है जो चौदह पुष्ट से खांदान में चली आ रही है सच्चे काइदे, सच्चे सबक, सच्चे तरीके भी वहां उसी तरह चले आ रहे है दूसरी नकली बीन वो है कि किसी ने उसकी नकल की और बजाने लगे तीसरी बीन फसली है जिसके मानी ये है कि कहीं बीनकार बन गए, कहीं सतारिये जहां जैसा मोका दिखा वहां वैसा ही करने लगे अब इन बीनों पर वार करने से जाहिर होता है कि असली असली ही है और नकली नकली खासाव वजीर खां की बीन असली है हिंदुस्तान की बीनकार इन्ही से सीखे और इन्ही की नकल करते है खासाव किसी में नहीं है बाकिस सब इन्हीं में से है पुलाम अब्बास साहब इतना ही कहने पाए थे कि नवाब साहब खुशी के मारे उच्छल पड़े और उनकी युग्यता की तारीफ की वे इनसे इतनी खुश हुए कि एक हजार रुपय का इनाम भी दिया पुराने बुजर्ग आपस में बड़े मेलजोल से रहते और बड़ी महबच से एक दूसरे से मिला करते थे इनमें आपस में कभी-कभी हसी दिल लगी भी होती थी मगर कभी दिलों में रंजिश नहीं पैदा होती थी एक बार देहली वाले तानरस खां गौलियर आये हुए थे और सराय में ठेहरे थे उन दिनों गौलियर में उस्ताद हदू खां, हसू खां और नतू खां वगरे का दौर दौरा था एक रोज तानरस खां से मिलने के लिए ये लोग सब सराय में आए और दूसरे रोज तानरस खां भी उनके मकान पर गहे। सैयोग वश उस समय नतू खां मकान पर मौजूद न थे मगर हदू खां ने उनकी बड़ी खातिर की और बड़ा सुआगत किया। वहाँ एक खूंटी पर एक लंबी पगड़ी बंदी हुई थी जिसको उस जमाने में चीरा कहते थे। तानरस खां ने उसे देखा तो वो उने बहुत पसंद आई और खूंटी से उतार कर उसे पहन लिया। ये देखकर हदू खां ने कहां अगर आपको पसंद है तो उसे अपने पास ही रखिये। इस पर तानरस खां पगड़ी को अपने साथ ले गए। पर फौरण ही शेहर में ये बात मशुहूर हो गई कि तानरस खां नत्थू खां की पगड़ी ले गए। नत्थू खां ने ये बात सुनी तो फौरण घर आए और दर्यास करने पर उन्हें मालूम हुआ कि सचमुझ तानरस खां पगड़ी ले गए है। नत्थू खां ये सुनते ही हाथ में भाला ले घोडे पर सवार होकर सराय की तरफ चल दिये। सराय में पहुँच कर देखा कि तानरस खां पलंग पर लेटे हुए है। नत्थू खां ने करीब पहुँच कर भाला उनकी छाती पर रख दिया और कहने लगे लाओ पगड़ी कहा है हाजिर करो। तानरस खां ने कहां भाई साब आईए बैठिये मैं अभी आपको पगड़ी देता हूँ। मगर ये नहीं मानी कहने लगे बाचीत पीछे होगी पहले पगड़ी लाओ। तानरस खां ने जल्दी से पगड़ी पेश कर दी। उसके बाद दोनों सहाब मिलकर बैठे और बहुत देर तक पाते कते रहे। ये बाद भी दोस्तानाक तरीके से खतम हो गई। बलकि पगड़ी का जिक्र भी कभी बीच में नहीं आया क्योंकि दोनों के दिल साफ थे। जैपूर नरेश स्वर्गवासी महराजा राम सिंग को संगीत विद्या की बहुत अच्छी समझ थी। वे खुद बीन बजाते थे और हिंदुस्तान के बड़े बड़े नामिक गवईये उनके दर्बार में थे। उनके अलावा बाहर से कोई गुणी आ जाता तो उसे जरूर सुनते। एक बार का जिक्र है कि पंजाग के खासा गाने वाले जैपूर आये। महराजा के पास खबर पहुंची और उनका होकुम हुआ कि आज ही रात को सुनेंगे। रात को नियत समय पर खासाब दर्बार में हाजिर हुए। उनका लिबास बहतरीन था। कमखाब, मुशजर और सेले वगारा पहने हुए थे। हाथों में सोने के कड़े और अंगूठियां भी थी। महराजा साहाब ने गाने का होकुम किया। हासाब ने तंबूरे की जोड़ी किसी न किसी तरह मिलाई और गाना शुरू किया। महाराजा साहब बड़े ध्यान से सुन रहे थे और दर्बार में उपस्ति दूसरे लोग भी कान लगाये थे मगर इन साहब का कोई सुल्ट सच्चा न लगता था, न ताल का कोई ठिकाना था, न राक का मुश्किल से महाराजा साहब ने एक घंटा उनका गाना सुना गाना बंध होने पर महाराजा साहब ने खजान जी को हुकम किया कि 500 रुपए और 5 टके कच्चे खासाब को दे दिये जाए और ये कह दिया जाए कि 500 रुपए तो तुम्हारे कपडों और ठांट के लिए है और 5 टके तुम्हारे गाने के खासाब ने 500 रुपय तो वापस कर दिये और 5 टके लेकर रख लिये सरकारी आदमी से उन्होंने कहा मैंने अपने गाने का इनाम ले लिया कपड़ों के इनाम के लिए मैं नहीं आया था इसलिए इन 500 रुपयों को वापस करता हूँ उसके बाद खासाब अपने वतन पंजाब को लोट गए मगर इस घटना के बाद से उन्हें नीन नहीं आती थी इनके स्वाबिमान का तकाजा था कि दिन रात गाने की मेहनत करे और जिस दरबार से 5 टके पाए थे वही से इज़त हासिल करे फिर क्या था रात दिन गाने पर मेहनत शुरू कर दी सब आश्रो आराम छोड़ दिया तीन साल की कोशिश से इनके गले में सच्चे स्वर बैट गये और गाने में मजा पैदा हो गया गले में असर आ गया तीन साल बाद ये फिर जैपूर पहुंचे महराजा सहाब के पास खबर हुई उन्होंने इनको बुलाया और देखते ही पहचान गये मगर इस बार तो इनका पहले जैसा ठांड बांट न था गाना शुनू करने की आज्या मिलते ही तंबूरे की जोड़ी मिलाई तो वो भी बड़ी सुरीली मिली और गाना शुरू होते ही रंग आने लगा महराजा सहाब बेहत खुश हुए उनकी हर उपच पर महराजा सहाब प्रसन होते और दिल से वाह वाह निकलती उस दिन महराज ने अपने नियम से विपरित दो घंटे तक इनका गाना सुना और सुनने के बाद बूले मिया गैरत हो तो तुमारे जैसी हो जा कहने हैं तुमारी गैरत और मेहनत के तुमने हमको बहुत खुश किया है इसके साथ ही महराज ने इनको बहुत कुछ इनाम वगारा भी दिया खासाब ने अर्ज किया हुजूर ये गैरत आप ही ने दिखाई थी कि मैं इस दर्जे तक पहुँँच सका दूसरी बात ये है कि मुझे सरकार ही ने पहचाना दर्बार के दूसरे लोग मुझे अब तक नहीं पहचान पाए ये जिक्र सन 1860 का है वियासत भरतपूर के महराजा सहब को संगीत विद्या का बड़ा शौक था उनके दर्बार में कई नामी गाने बजाने वाले वेतन पाते थे महराजा सहब मदारबक्ष के गाने से बहुत खुश थे एक बार सालगिरा के उत्सव के समय इनके गाने पर बहुत प्रसन्न होकर महराज ने उन्हें बड़ा इनाम देना चाहा और पूछा हासा आपकी जो इच्छा हो वो बताईए वो मैं आपको दू सैंगो वश उस समय महराज के हाथ पर बाज या ऐसी ही किसम का कोई पक्षी बैठा हुआ था महराजा सहाब उससे दिल बहलाया करते थे खासाब ने रियासती जबान में महराज से कहा या चिरया को मेरे हाथ पर बिठाए देओ महराज ने तुरंत उस पक्षी को खासाब के हाथ पर बिठा दिया और जो डोरी पक्षी की कमर में बंदी होती है वो खोल कर खासाब के हाथ में बान दी खासाब पक्षी को लिए खुशी खुशी अपने घर आए तो उनके घरवाले और दोस्त सभी अफ्सोस करने लगे और उनसे बूले आपने भी क्या मांगा कोई काम की चीज ही मांगते खासाब ने कहा तुम उसके कदर क्या जानो ये चिरईया या तो महराज के हाथ पर थी या आज मेरे हाथ पर है एक बार गगे खुदावक्ष खां रियासत जैपूर से चुटी लेकर अपने वतन आगरे में आये हुए थे खासाब तबियत के बड़े भोले और सीधे सच्चे आदमी थे एक दिन का जिक्र है कि एक नया आया हुआ पंजाबी गवया खासाब के मकान पर मिलने पहुँचा और अपना बड़ा शौक जाहिर किया कहने लगा मेरी जैत राग सुनने की बड़ी अच्छा है आपकी तारीफ सारी हिंदुस्तान में है मुझे उम्मीद है कि आप जैत राग मुझे जरूर सुनाएंगे खासाब बोले भई जैत वैद तो मैं जानता नहीं हूँ हाँ तुम चाहो तो गाना सुन सकते हो वो बोला मैं गाना तो सुनना नहीं चाहता मुझे आप तंबूरा दे दीजिए इस बात पर खासाब ने उसे तंबूरा दे दिया और वो लेकर चलता बना इसके बाद उसने ये बात मशूर की कि मेरी फर्माईश खासाब पूरी नहीं कर सके इसलिए मैं उनसे तंबूरा चीन लाया तंबूरा ले जाने के थोड़े ही दिन बाद खासाब के बड़े लड़के और कई शागिर घर पर आये और उन्हें सब हाल मालू हुआ उन्हें पता चला कि उसने जैद की फर्माईश की थी जिसके बारे में खासाब ने अपनी असमर्तता प्रकट की और इसी बात पर वो तंबूरा ले गया खासाब के लड़के को इस बात से बहुत बुरा लगा उसने खासाब को जैद के एक अस्थाई याद दिलाई तो बोले अरे इसी को जैद कहते हैं इस राक की तो मुझे बहुत से अस्थाईया याद है इसके बात फौरण ही सब लोग उस पंजाबी गवये के पास पहुँचे और उससे कहा तुने ऐसे बुजर्ग के साथ जो सीधे सच्चे स्वभाव की इनसान है और जिने गाने के सिवाय और कोई धुन ही नहीं है बड़ी बेदभी की है तुझे तराक सुनना चाहता था तो एक की जगर दस चीजे सुनता तुझे इनसानियत से बैट कर बात करनी और उनकी बुजर्गी का खयाल करके मौका देख कर अपनी इच्छा प्रकट करनी चाहिए थी पर तुने तो इन सब बातों को ताक में रख दिया और इतनी ज्यात्ती की कि तंबूरा उठा लाया पर इतना याद रहे कि बुजर्गों की बद्वा अच्छी नहीं होती इतना सुनते ही वो पंजाबी गवया उठ खडा हुआ और तंबूरा भी उठा कर बगल में दाब लिया बोला आप मुझे अपने साथ ले चले मैं वहाँ चल कर उनके पैरों पर गिर कर माफी मांगोंगा खासाब के घर पहुँच कर वो उनके पैरों पर गिर पड़ा और हाथ जोड कर माफी मांगी खासाब ने भी उसका अपराद ख्रमा कर दिया उसके बाद उन्होंने तंबूरे की जोड़ी मंगवाई और मिलाने के बाद गाना शुरू किया और जैत ही शुरू किया खासाब के गाने के क्या कहने गाना इतना दर्द बरा था कि लोग वा की जग़ हाय करने लगे गाना खदम हुआ तो वो पंजाबी गवया उठकर खासाब के पास आया और उनके पैर पकड़ कर खूब रोया और बार-बार अपनी गल्दी के लिए अफसोस प्रकट करके माफी मांगने लगा बाशाः अमीर तैमूर लंग ने दिल्ली जीतने के बाद बड़ा भारी उत्सम मनाया तो गवयों को भी बुलाया था मगर कोई कलावन्त नहीं मिला बड़े तलाश करने के बाद एक अंधा गवया बाशाः के सामने पेश किया गया बाशाः इसका गाना सुनकर बहुत खुश हुए और नाम पूछा जवाब मिला दौलत खाँ बाशाः ने हसकर कहा क्या दौलत भी अंधी होती है खासाम ने हसकर जवाब दिया अगर अंधी नहोती तो लंगडे के गर क्यों आती राज घरानों में संगीत हिंदुस्तान के खिलजी और तुगलक वंश के सुल्तानों को संगीत से बहुत लगाव रहा है और इनके संगीत प्रेम की बाद इतिहास में भी मौजूद है जौनपूर के बाचाओं के शर्की वंश में सुल्तान हुसैन शर्की संगीत के बड़े पंडित हो गये है इस खांदान के और लोग भी ऐसे ही गुणी हुए है बाचाहा अकबर के अभिभावक बहराम खां संगीत के बड़े कलाकार थे और कलाकारों के कदरदान भी उनके सुपुत्र नवाब अब्दुर्रहिन खांखाना संगीत के बड़े जबरदस्त जानकार और कवी थे उनके यहां इरानी और हिंदुस्तानी मुसल्मान हिंदू गवये नौकर थे बाचाहा जहांगीर का भी संगीत कला में बड़ा दखल था उसके दर्बार में ऐसे ऐसे कलाकार इकठे थे कि जिसका दूसरा उधारन इतिहास में नहीं मिलता असल में ये संगीत की जवानी का जमाना था इस जमाने में संगीत कला को भी वही स्तान मिला हुआ था जो दूसरी विद्याओं और कलाओं को यहां तक कि संगीत सीखे बिना किसी शहजादे या रहीजजादे को पूरी तरह शिक्षित नहीं माना जाता था इसलिए उन दिनों दूसरी विद्याओं के साथ संगीत भी शिक्षा का ही एक अंग था और दिली के बादशाह देश भर में से ढून ढून कर कलाकारों को अपने दर्बार में इकठा गया करते थे उसी तरह दक्षिन में एहमदनगर, बिजापूर, बुर्हानपूर और गोलकुंदा के बादशाह गवयों को बुलवाते और संगीत की शिक्षा दिलवाते थे बादशाह जहंगीर के जमाने की एक बड़ी दिल्चस्प घटना कही जाती है बादशाह एक खास किसम का शिकार खेलते थे जिसका नाम कमरगा था उसका तरीका ये होता था कि शिकारगा में पहुँच कर संगीत मंडली गाना शुरू करती थी और थोड़ी ही देर में संगीत को सुन कर हिरन गाने बजाने वालों के आसपास इकठा हो जाते थे और उन्हें पकड लिया जाता था राजा उदैसीं की बेटी भानमती जिसने बाद में शहजाह को जम दिया जब जहांगीर को ब्याही गई तो उसकी संगीत कलाकी सारे महल में धूम हुई थी खुद बादशाह शहजाह दुरुपत के गाने में सानी नहीं रखते थे अलावल मुलक तौनी जो शहजाह के गदी पर बैठने के साथ साल बाद भारत आया और जिसे फाजिल खाखा खिताब मिला और जो औरंगजेप के शहसन में प्रधान मंत्री भी बना हिंदुस्तानी संगीत का इतना बड़ा जानकार था कि उस समय के बड़े बड़े उस्ताद आकर उससे संगीत सीखते थे खाने जमा मीर खलील जो अमिनुद दौला के दामात थे संगीत के इतने बड़े माहिर थे कि उस जमाने में संगीत अग्यों के राग रागिनियों को लेकर होने वाले आपस के जगड़ों को मिन्टों में निप्टा दिया करते थे शहजादे मुराद की प्रेमी का सरजबाई भी बहुत उम्दा ख्याल गाती थी मगर खुद शहजादा मुराद इतना उंचा संगीत अग्य था कि सरजबाई भी उसका लोहा मानती थी निजामुल मुल्क के सुपुत्र आसिव जहाँ शहीद संगीत के इतनी प्रेमी थे कि उसे ठीक ठीक समझने के लिए उन्होंने संस्कृत का अभ्यास किया और संगीत में बहुत जानकारी हासिल थी हजरत शेख सलीम चिस्ती के पोते नवाब इसलाम खां संगीत के इतनी प्रेमी और जानकार थे कि असी हजार रुपे महावार संगीत पर खर्च करते थे बाशा और रंगजेब को भी जबकि वो सिर्फ शहजादा था संगीत की शिक्षा दी गई थी मगर इसका ध्यान राजनीती की तरफ अधिक था इसलिए उसने अपने दर्बार से संगीत को हटा दिया था मगर उस समय के लगबक सब राजा, महाराजा, अमीर, जमीनदा, नवाब, संगीत के भक्त और प्रेमी थे यही कारण है कि संगीत बादशाही दर्बार से निकल कर इनके दर्बार में फला फुला यह बात संगीत के लिए अच्छी ही साबित हुई क्योंकि इस प्रकार संगीत जनता के अधिक समीब पहुँचा मालवी की सुल्तान बाज बहतुर संगीत के बड़े ज्यानी थे और नायक भी थे उनकी रानी रूप मती भी संगीत, कला और कविता में इनके साथ साथ थी इनकी बनाई हुई चीजे आज भी गाई जाती है वालियर के राजा मान सिंग संगीत के बड़े जानकार और कदरदान थे वे खुद भी दुरुपत बहुत अच्छा गाते थे और रचना भी करते थे उन्नीसवी सदी में जैपूर के महाराजा सवाई जै सिंग संगीत के बहुत बड़े जानकार हुए और उन्होंने रजजबली खां से बीनकारी सीखी उनसे कुछ पहले अलवर नरेश महाराजा शिवदान सिंग भी संगीत के बड़े प्रेमी और जानकार थे रामपूर के नवाब कलबे अली खां, आसिम अली खां और हामिद अली खां संगीत के बड़े अच्छे जानकार और सच्चे प्रेमी हुए है और मौजूदा नवाब भी संगीत के बड़े विद्वान है तथा इनके यहाँ अब भी हिंदुस्तान के कई मशुहूर कलाकार मौजूद है 19 वी शताबदी में टॉंक के नवाब इबराहिम खां संगीत के जानकार और आश्रय दाता थे उन्ही दिनों नवाब हैदर अली खां बहुत अच्छा गाते थे और किलसी नरेश नवाब जानी सहाब भी खुद सुर्सिंगार बहुत अच्छा बजाते थे मैसूर के महराजा सहाब श्री कुष्णराज वारियर संगीत विद्ध्या के बहुत बड़े जानकार थे उन्होंने शेशन्ना और सुबन्ना से रुद्र बीन सीखी थी पंच गचिया नरेश महराजा रक्ष्मी नारायन सिंग हार्मोनियम और पक्वाज बहुत अच्छे बजाते थे और संगीत के बड़े पार्खी थे बनैली के महराज कुमार शामानन सिंधा विश्वदेव चटर जी से खयाल आस्ताई सीखे और बहुत सुरी लगाते थे उन्हें संगीतग्यों से बहुत प्रेम है और भारत के सभी संगीतग्यों को इन्होंने अपने यहां सुना है तथा उनका आदर सतकार किया है सारे बिहार राज्य में संगीत के मामले में इन से ज़्यादा समझदार और कदरदान दूसरा रईस नहीं इन लोगों के अलावा बहुत से रियासतों के राजा और रईस संगीत के बड़े जानकार और प्रेमी हुए है उन में से कुछ स्तानों के नाम ये है लुनावाडा, मूरसान, ग्वालियर, बड़ावदा, आवागड, हाइदरबाद, दुजाना, किसंगड, बूंदी, उनियारा, जोतपूर, जूनागड, भावनगर पटियाला, राचकोट, नाभा, कश्मीर, मिरज, इचलकरंजी, कोलहापूर, गडवाल, मुगाल, जमखंडी, भोर, इंदोर, देवास, धार, भोपाल, दर्भंगा, मुर्षिदबाद, सुल्तान गंज, महिशादल, पालंपूर, राघनपूर, धर्मपूर, बांजदा, इतारी.